सो फ्रेंड्स कुछ दिनों के बाद वीडियो आ रहा है इसके लिए मैं माफी चाहूंगा एक्चुली यूटूब का जो रूल है ना बहुत ही बेकार है इस वज़े से वीडियो बनाने का एक्षाद नहीं करता है लेकिन फिर भी आप लोगों का डिमांड था कि सर वीडियो दीजिए कंटिन्यू कीजिए सो इसमें मैं जो है आप लोगों के लिए एक वीडियो लेकर आया हूं आपने थमनेल और टाइटल पर होगा उत्तर प्रदेश बिजली बिल माफी योजना आज मैं आपको इसी योजना की कंप्लीट इंफॉर्मेशन कंप्लीट जानकारी दे आजाता है अलग अलग नाम है काम क्या है वो मैं आपको बता देता हूं माल लेते हैं आपका जो बिजली बिल है वो 40,000 रुपे का है अब तक और इस योजना के इंतरगत अगर आप इनरॉल करते हैं तो उसके उपर जितना भी ब्याज लगा है वो माफ कर दिया जाएगा यानि ब्याज जो है वो छोड़ दिया जाएगा अब एक उदारन देकर में समझाता हूं जैसे कि आपका बिजली बिल 800 रुपे का आता है एक फिक्सड डेट होते निश्चित तित्ही होते जैसे कि 22 तारिक तक अगर आप बिजली बिल दे देते हैं तो आपको 1840 रुपे देना होगा अगर आप 24 को देते हैं या 25 को देते हैं तो आपको 1900 रुपे देना होगा इसी प्रकार से अगर आप बाद में पे करते हैं तो आपको जो ब्याज है उसके समेत बिजली बिल जमा करनी होगे तो जब जब आपने बिजली बिल नहीं जमा करा है तो उस आपको डायरेक्ली 40,000 रुपे देनी होगी लेगिन अगर आप इस योजना के अंतरगत एक फिक्स्ट समय जो दिया जाता है उसके अंतरगत आवेदन कर देते हैं और तब बिजली बिल पे करते हैं तो आपको जो है आठ या 10,000 रुपे का जो ब्याज है वो माफ कर दिया जा या एक मुस्त समाधान योजना अब इसके अंतरगत एक रिक्वार्मेंट्स यह है कि जो घरे लूप योग वाले बिजली धारक है वो ही लोग आवेदन कर सकते हैं बागी मैं डिटेल में आपको बताऊंगा कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं स्टार्ट डेट क्या है वाला है सो फ्रेंट्स डेक्स्टॉप की स्क्रीन पर आ चुके हैं अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना आते अपने टॉपिक पे आपको जो है गूगल पर आकर सर्ज कर लेना है यूपी बिजली बिल माफी योजना देसा मैं यहां पर सर् कर लेना है देन आपके सामने रिजल्ट है सरकारी यूजना.com का यह आ जाएगा ध्यान दीजेगा इसी बैक साइट पर आपको जाना है इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ठीक है इस पर आने के बाद आपको जो है ओपन कर लीजेगा और यहां पर जो है आ आपका माफ कर दिया जाएगा यानि इसका जो लास्ट डेट है वो आपका एप्रोक्स नौवेंबर का होगा यहां पर आप देखिए गाइडलाइन जो है उत्तर प्रदेश पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड के द्वारा दिया गया है मुख्यमंत्री के निर्देश पर प भुगताओं को मिलेगा सौ परतिसर तक अधिवार में चोट उर्जा मंत्री ने 21 अक्टूवर 2021 से योजना को लागू करने की घोशना किया है यानि 21 तारिक से यह लागू हो चुका है और इसका जो लास्ट डेट है 30 नौवंबर 2021 तक का है यानि 30 नौवंबर से पहले तक अगर आप इसके अंतरगत बिजली बिल जमा करते हैं तो जो भी सर्चार्ज है वो आपका माफ कर दिया जाएगा बागी जो गाइडलाइन से आप यहां पर पढ़ सकते हैं ठीक है और भी बहुत सारी बात है कि बिजली बिल आपको कैसे पे करना है यदि आपको कुछ नही समझ में आता तो कुछ नहीं करना आपको बस अपने नजदीक में जो भी कॉमन सर्विस सेंटर मौजूद है वहां पर आप जाएगा और उनको बस इतना बुलिएगा कि हमें बिजली बिल माफी योजना के अंतरगत बिल पेमेंट करना है वो आपका बिल जो है चेक करेंग कि ऑफिशिल वैफसाइड है इस पर आप जाएंगे तो आप जो है इस वैफसाइड पर पहुंच जाएंगे और यहां पर आपको जो है सारी बाते OTS बिल भुकतान का लिंक मिल जाएगा यानि पंजीकरन के बिना अपना बिल देखे और भुकतान करने की शुबिदा तो य इस पर क्लिक करोगे डायरेक्ली आप जो है इस जगह पर आ जाओगे या फिर यहां पर आप क्लिक करोगे तो भी आप जो है इस जगह पर आ जाओगे अब यहां पर आपको जो है अपना 12 डिजीट का एकाउंट नंबर डालना है यानि जो भी आपका कंजीमर आईडी होता सब्मिट करोगे सब्मिट करने के बाद आपके सामने अगला पीज खुलकर आ जाएगा जिसमें आपको दिखाएगा कि आपका जो बिजली इतना था और आपको दिखा देता हूं जैसे यहां पर देखिए मैंने स्क्रीन सोट ले रखा है अब यहां पर आपको मैं समझा देत था वह 40,727 रुपे था और यहां पर जो सर चार्ज में इनको माफ ही मिल यानि जो छूट मिला है वह 8,025 रुपे का मिला है यानि देख लिजे कि 40,000 के बिल में इनको 8,000 रुपे का ब्याद जो है माफ हो गया है अब इनको केबल 32,702 रुपे देने हैं तो 32,702 रुपे देने के लिए इनको जो है यहां पर अपना मवाइल नंबर डालना होगा इमेल डालनी होगी और इमेल डालने के बाद इनको जो है यहां पर बिल डेक्स में क्रेडिट कार्ट नेट बेंकिंग कुछ भी सेलेक्ट करना होगा और पेन आउ के बटन पर किलिक करना होगा यहा आपको जो है 32,602 रूपए कि करना होगा यह दो जो चालिस घार पर करना था 22,000 रूपए में ओकना विल जीरो हो जाएगा यानि अगले महीने से आपको जो है नएिया आफ दुद्र जो आपको मिलना हो फिल ना हो ऊगा वो मिलेगा तो यह बहुत रहा अच्छी बात है ऐसा योजना योजना जो है मैं बिहार सरकार से भी एक्सेक्ट कर रहा हूँ अगर बिहार सरकार भी ऐसा सुरू कर दे तो बिहार में भी जो पिंडिंग् बिल चल रहे हो ख़ðाक से किलियर हो जाएंगे और बिहार के कुछ आपको benefit मिलता है उम्मीद आपको यह वीडियो पसंद रहा होगा अगर आप कुछ पूछना या जाना चाहते तो comment box में लिख सकते हैं या फिर बहुत सारे हमारे सोसल गुरूप हमारे जो हे सोसल मीडिया की लिंक आपको दिये गया हो वहाँ पर भी आप हमसे जूर सकते हैं मैं मिलता हूं अगले विडियो में तब तक के लिए धन्याबाद आप सभी का दिन सुभ़ो